देखिए यूपी पीसीएस प्री में दो पेपर होते हैं, एक होता है जीएस और एक होता है CSAT, ठीक है। जो कट ऑफ बनता है वो बनता है जीएस पे, डेढ़ सौ क्वेश्चन, दो सौ नंबर और वन थर्ड निगेटिव मार्किंग, तो ये है कट ऑफ वाला पेपर। लेकिन CSAT पेपर भी उतना ही जरूरी है। अगर आप CSAT वाले पेपर में 33% नंबर नहीं लाए तो आप जीएस में भले ही 200 में 170, 160 भी ले आओगे ना, तब भी आपका कट ऑफ निकला नहीं माना जाएगा। शर्त यही है कि आप पहले CSAT में 33% नंबर लाओ, तो पहले CSAT का 33% वाला जो है क्वालिफाई कर रहे हो आप पेपर के नहीं, ये चेक किया जाता है। उसके बाद जीएस में आपका कट ऑफ से ऊपर आ रहा है कि नहीं, तभी जाके प्री में आप सिलेक्ट हो सकते हो। तो CSAT के लिए ये समझना जरूरी है कि कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। कई सारे स्टूडेंट ने पूछा भी है ये क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए जिससे CSAT का पेपर हर हाल में आप जो है क्वालिफाई करने की स्थिति में रहें। अब CSAT की पूरी गणित समझिए। CSAT के में वैसे तो कई सारे सब्जेक्ट लिखे हुए हैं, जो मोटे-मोटे सब्जेक्ट हैं, जो वाइड स्तर पर देखें तो पांच सब्जेक्ट हैं। पहला है हिंदी, ठीक है, इससे करीबन हर बार बीस से लेके जो है चौबीस, पच्चीस, छब्बीस सवाल तक आ जाते हैं, ठीक है। दूसरा है इंग्लिश, इसमें बारह से लेके अठारह सवाल तक आ जाते हैं। तीसरा है रीजनिंग और एप्टीट्यूड, इन दोनों को मिला के फोर्टी से फोर्टी फाइव सवाल आ जाते हैं हर बार। और सबसे लास्ट है इंटरपर्सनल स्किल, इससे करीबन दस से पंद्रह सवाल हर बार आते हैं। और ये जो दस से पंद्रह सवाल हैं, इसके लिए बहुत ज़्यादा जो है चीज़ें थ्योरी वगैरह पढ़नी पड़ सकती हैं। मतलब मोटा मोटा ये है, सौ क्वेश्चन आते हैं CSAT के पेपर में, दो सौ नंबर का होता है, वन थर्ड निगेटिव मार्किंग है। रूल क्या है इसमें, थर्टी थ्री परसेंट आपको लाने ही लाने हैं। थर्टी थ्री परसेंट नंबर या फिर थर्टी थ्री परसेंट आप समझ सकते हैं, या फिर दो सौ नंबर का पेपर है भाई, छियासठ नंबर लाने हैं कुल मिला के इसमें, ठीक है। वन थर्ड निगेटिव मार्किंग इसमें भी है। पीवाईक्यू कितने लगा सकते हैं आप? मेरे हिसाब से CSAT के पीवाईक्यू दो हज़ार अठारह से लेके ही लगाइए दो हज़ार तेईस तक, क्योंकि यूपी पीसीएस का पैटर्न मेनली बदला है दो हज़ार अठारह से ही, ठीक है। दो हज़ार अठारह के बाद जो CSAT वाले पेपर आए हैं वही रेलेवेंट हैं आज भी पीसीएस के लिए। तो पीवाईक्यू आप इतने लगा लीजिए, ठीक है। अगर आप इंजीनियरिंग वाले बैकग्राउंड से हैं, मैथ वाले बैकग्राउंड से हैं, साइंस वाले बैकग्राउंड से हैं, अच्छी पकड़ है आपकी रीजनिंग एप्टीट्यूड वगैरह में, है ना, इंग्लिश हिंदी नॉर्मल है आपकी, तो आप सिर्फ ये पीवाईक्यू जो है लगाएं दो हज़ार अठारह से लेकर तेईस तक। होता क्या है कि CSAT में जैसे हिंदी मीडियम में है अगर आप, तो हिंदी का फायदा मिल जाता है, इंग्लिश मीडियम में है तो इंग्लिश का फायदा मिल जाता है। और जो रीजनिंग और एप्टीट्यूड वाले सवाल होते हैं, ज़्यादातर जो इंजीनियरिंग वाले छात्र हैं, साइंस साइड वाले छात्र हैं, वो कर लेते हैं। लेकिन ऐसा नहीं कि हिंदी मीडियम वाले या फिर आर्ट साइड वाले निकाला ही नहीं सकते हैं इस पेपर को, वो भी निकाल सकते हैं। बस कुछ चीज़ों को ध्यान रखने की जरूरत है। सबसे पहले आप पीवाईक्यू अटेम्प्ट करें दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार तेईस तक, ठीक। आप इसमें एक चीज ध्यान रखिए कि भाई दो घंटे हैं आपके पास, सिर्फ थर्टी थ्री क्वेश्चन नेट में निकालने हैं आपको, कट ऑफ वगैरह कोई बहुत क्लियर नहीं करना है। इसमें आप थर्टी थ्री से ऊपर चाहे सेवेंटी परसेंट ले आओ, नब्बे परसेंट ले आओ, कोई फायदा नहीं है, सिर्फ क्वालिफाई करना है इस पेपर को।
जब प्री का टाइम कम बचा होता है तो लोग CSAT को इग्नोर करना चालू कर देते हैं। जो लोगों का भी CSAT वगैरह अगर जो है थोड़ा बहुत कमजोर है, क्योंकि ऐसा कई बार देखा गया है, कई सारे ब्रिलियंट स्टूडेंट जीएस में 160 तक नंबर लाते हैं, 50, 160, 170 तक लाते हैं, लेकिन CSAT में क्वालिफाई तक नहीं कर पाते हैं और वो रेस से पहली स्टेज में ही बाहर हो जाते हैं। तो इसीलिए जीएस पे तो तैयारी करें, पूरा जो है फुल फोकस करें जीएस पे कट ऑफ निकालने के लिए प्री के, करीबन जब दो ढाई महीने बचे हों, लेकिन CSAT पे भी एक बार जरूर नजर मारें और उतना तो जरूर आपका तैयार होना चाहिए कि 33% नंबर आपके आ जाएं। और ऐसा नहीं कि लाए नहीं जा सकते हैं, बिल्कुल लाए जा सकते हैं। 66 नंबर या 33% नंबर लाने हैं। देखिए कुछ चीजें ध्यान रखें, जो मैंने आपको सवाल का बताया कि भाई किस सब्जेक्ट से कितने सवाल आते हैं। अब आपको मैं बताऊं एक चीज कि पूरा जो CSAT का पेपर होता है, सबसे पहले स्ट्रेटजी यही रखी है कि उसमें पांच कॉम्प्रिहेंशन के इंग्लिश सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं, एक पैराग्राफ होता है उसके पांच क्वेश्चन छांटने होते हैं, और हिंदी में भी सेम है, एक पैराग्राफ होता है नॉर्मल सिंपल सा हिंदी का, उसके पांच क्वेश्चन छांटने हैं। मैं आपको एकदम यकीन से बता रहा हूं, अगर आप एक बार पीवाईक्यू वगैरह देख लेंगे तो आप ये जो दस क्वेश्चन हैं कॉम्प्रिहेंशन पैसेज के, दस, दस क्वेश्चन, आप समझ रहे हैं, 33 में से 10 क्वेश्चन तो आपके पेपर में ही आंसर रखा है उसका। सबसे पहले कॉम्प्रिहेंशन पैसेज ही करें और कोशिश करें कि इसके 10 के 10 पूरे के पूरे सही करके ही आने हैं, और ये हो सकता है आराम से। अगर आपने नॉर्मल यूपीपीसीएस के लिए पढ़ाई करी है, जीएस पढ़ा है, CSAT वगैरह जो है, अ, बहुत ज़्यादा नहीं भी पढ़ा है, तो जीएस वगैरह की चीज़ें पढ़ी हैं, आपकी नॉर्मल इंग्लिश है, नॉर्मल हिंदी है, आप आराम से कॉम्प्रिहेंशन पैसेज के सवाल कर सकते हैं। आजकल तो सिक्स सेवन क्लास से जो है ये सब चालू हो जाता है, ठीक है। और यूपीपीसीएस में जो कॉम्प्रिहेंशन पैसेज आते हैं, चाहे इंग्लिश के सब्जेक्ट के हों चाहे हिंदी सब्जेक्ट के हों, बहुत कठिन नहीं होते हैं कोई कि भाई आप कर ही नहीं सकते हो। शुरुआती टाइम सबसे पहले स्टार्ट इसी से करें, क्योंकि लास्ट में होता है प्रेशर, और लास्ट में प्रेशर में जो है मान लो एक दो चार मिनट बचे तो फिर आप अगर कॉम्प्रिहेंशन पैसेज उस टाइम करोगे तो अगर वो सही भी हो रहे होंगे तो गलत हो जाएंगे, ठीक है। इसका तरीका यही कि सबसे पहले एक बार कॉम्प्रिहेंशन पैसेज को पूरा एक रीडिंग करें, उसके बाद जो है क्वेश्चन की तरफ देखें कि भाई क्या क्या पूछा गया है, पहले पूरा एक रीडिंग जिससे पूरा कॉम्प्रिहेंशन पैसेज का सार समझें, उसके बाद क्वेश्चन देखें क्या क्या पूछा गया और फिर एक दोबारा रीडिंग करें। इतना अगर आप कर लेंगे तो आप क्वेश्चन को जो है आंसर, अ, उस, उस, अ, पैराग्राफ के हिसाब से दे पाने की स्थिति में रहेंगे, इंग्लिश में भी और हिंदी में भी, ठीक। और या फिर ये भी कर सकते हैं भाई रीडिंग किया, क्वेश्चन देखा, फिर उस, उस रेलिवेंट जो जो पूछा गया वो प-, पैसेज से छांट छांट के तुरंत आंसर दे दिया, ठीक है। पहला चीज तो ये दस क्वेश्चन आपके पक्के हो गए। अब अगर या तो आप हिंदी मीडियम हो गए या इंग्लिश मीडियम हो गए या साइंस साइड हो गए या आर्ट साइड हो गए, कुछ तो हो गए ना, बिल्कुल ही लुल्ल तो नहीं हो गए ना। तो अगर आप हिंदी मीडियम वाले हैं तो हिंदी से आते हैं करीबन चौबीस से छब्बीस सवाल, तो आपके एक तो दस ये वाले सवाल हो गए, पांच उसके हटा दो मान लो हिंदी के, तो अठारह उन्नीस सवाल आपको इधर से और मिल सकते हैं, समझ रहे हैं। तो दस और अठारह कम से कम अट्ठाईस सवाल तो आपके यही हो गए। अभी आपको रीजनिंग पूरा बचा है, aptitude पूरा बचा है, इंटरपर्सनल स्किल पूरा बचा है, लाने हैं सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट नंबर, ठीक। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो आप ये वाले तो दस सवाल करें, और इसके अलावा जो इंग्लिश के टोटल मिला के सत्रह अठारह सवाल आते हैं, भाई पांच उसके हटा दो तो तेरह ये बचे, तो तेईस चौबीस ही हो गए। और ज्यादातर इंग्लिश मीडियम वालों का रीजनिंग aptitude भी सही होता है, तो वो लोग बाकी क्वेश्चंस भी कर सकते हैं। इसके बाद क्या करें आप, कि अभी जो है पूरा पेपर खत्म नहीं हुआ है। कॉम्प्रिहेंशन पैसेज करने में मेरे हिसाब से दस क्वेश्चन करने होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें दस से पंद्रह मिनट लगेगा शुरुआत में अगर आप एकदम करेंगे। और ये ये रणनीति ही सबसे बढ़िया होती है। कॉम्प्रिहेंशन पैसेज को कभी भी लास्ट में करने की मत सोचिएगा, हमेशा गच्चा खा जाएंगे, ठीक है। ये जो है ट्राइड एंड टेस्टेड है, CSAT वगैरह में हमेशा कभी भी सत्तर अस्सी परसेंट से कम नंबर नहीं आए हैं मेरे, उस बेसिस पे बता रहा हूँ। मैं खुद एक इंजीनियर हूँ, मैं एन I T Allahabad से, एन I T Allahabad से मैकेनिकल इंजीनियर का, तो ठीक है। तो ये हो गया आपका टोटल, ठीक। इतना अगर आपने कर लिया, आपके किसी भी मीडियम में है, आप कम से कम पच्चीस के आसपास सवाल आपके सही हो रहे हैं, इतना दोनों करके, ठीक है। बचे आठ दस क्वेश्चन। भाई आपके पास रीजनिंग aptitude के पैंतालीस सवाल हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि जो ये रीजनिंग aptitude के चालीस पैंतालीस सवाल होते हैं, ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो इसमें से अगर आप दो हज़ार अठारह से लेकर तेईस तक सारे जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगा लेते हैं तो आप ये पाएंगे रीजनिंग aptitude के कई सारे सवाल हर बार सेम टाइप के आते हैं, मतलब उसमें कोई बहुत ज़्यादा जो है चेंज नहीं होता है। जैसे एक सवाल डायरेक्शन का आता ही आता है, सीधा आप ये वाला फिगर जो है आप याद करें, ये एक फिगर है सिंपल सा, नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट, इसके बीच वाला हो गया नॉर्थ ईस्ट, इसके बीच वाला नॉर्थ वेस्ट, इसके बीच वाला साउथ वेस्ट, इसके बीच वाला साउथ ईस्ट। अब इसमें जब भी कोई डायरेक्शन का सवाल आए कि भाई राम एक जगह से चालू किया है ना, फिर वो अपने ईस्ट में चला पाँच किलोमीटर, बस इस इस जगह पे आप अपने आप को मान लें और जो जो क्वेश्चन में कहता जाए वो वो करते जाए। फाइनली आप देखेंगे कि पाइथागोरस थ्योरम आती है, है ना, उससे आपका सवाल निकल जाएगा। जनरली इधर उधर इधर उधर घुमा के जो भी ये है उसमें जो है आंसर निकल आता है। मैंने एक डायरेक्शन की बाकायदा ट्रिक वगैरह बताई, मैं उसका वीडियो इसमें जोड़ दे रहा हूँ, आप उसको देख लें तुरंत। यहाँ पूरा एक्सप्लेन करेंगे तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक है। दूसरा रिलेशन, एक फोटो जो है बोल देगा कि भाई ये फोटो को देखो, बस इसमें से अपना रिलेशन लगा के जो है बता देगा कि ये तुम्हारी मामा की, चाचा की, बुआ की, फूफी की, उनका जो है भतीजा है, इस तरह से। अब बताओ वो क्या है आपका। तो इसमें भी आप अपने आप को मान लें वो, और उससे रिलेशन जो आपका निकल रहा हो वही उसका आंसर होता है। ये बहुत कॉमन सेंस वाला तरीका है, कोई ट्रिक नहीं है ये। ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो जीवन पर्यंत चलती हैं, ट्रिक वगैरह याद करोगे तो भूल जाओगे कुछ समय बाद। ये सब ऐसी हैं जो अंडरस्टैंडिंग वाली हैं, बेसिक वाली चीज़ें हैं, ठीक है। फिर ये नंबर सीरीज, इसमें थोड़े बहुत अगर पीवाईक्यू वगैरह प्रैक्टिस कर लो, बहुत बड़ा लेवल नहीं होता है, आराम से किए जा सकते हैं। क्लास वाइज रैंक वाले सवाल आते हैं कि भाई एक क्लास है, आगे से बीसवां नंबर जो है रामू का है, पीछे से चौदहवां नंबर जो है इसका है, और फिर उसमें से कोई बीच का नंबर निकालने को बोल देते हैं। फिगर्स के सवाल आ जाते हैं, कभी ट्रायंगल गिनने को कर देते हैं, कभी स्क्वायर गिनने को कर देते हैं, बहुत बेसिक से सवाल होते हैं। इनके अलावा भी कई सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बिल्कुल कॉमन सेंस पे बेस्ड होते हैं। आप अगर पूरे पेपर को इस तरह से आप अटेम्प्ट करना चालू करें, सबसे पहले पैसेज आपने कर लिया, ठीक है, पहले पैसेज हो गया, ठीक। फिर उसके बाद आप क्या करें कि एक से लेके आप 100 क्वेश्चन तक सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करें। मतलब आपका राउंड वन जो है वो पैसेज के बाद चालू होगा। यहाँ पे राउंड वन शुरू में ना चालू करें, सबसे पहले हिंदी और इंग्लिश का पैसेज, उसके बाद राउंड वन होगा। फिर वन जो है लगाया, आ गया, गोला फिल कर दिया तुरंत। दो वाला अटेम्प्ट किया, आ गया, गोला फिल कर दिया। तीन वाला आ गया, गोला फिल कर दिया। चौथा नहीं आया, कोई बात नहीं। पांचवा देखें, इस तरह से आप वन से लेकर हंड्रेड तक चले हैं, ठीक है। और बिल्कुल जो है धैर्य बनाए रखें वहां पे। पेपर में थर्टी थ्री परसेंट आपके आई से ही आ सकते हैं। पीवाईक्यू देख लें, नॉर्मल कॉमन सेंस पे बेस्ड अगर आप जो है चीज़ें करेंगे थर्टी थ्री परसेंट आ जाते हैं लोगों के नंबर, ठीक है। दूसरी बात ये मैंने आपको बताई दिया भाई, रीजनिंग एप्टीट्यूड के 45 क्वेश्चन है। मैं माना अगर आप भाई आर्ट साइड्स के भी हो तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ कॉमन सेंस वाले, जो कोई भी कर सके कॉमन सेंस को जो है थोड़ा सा दिमाग दौड़ा के, ऐसे क्वेश्चन मैंने ऑब्जर्व किया है हर साल के पेपर बहुत जो है पीसीएस वगैरह में एनालिसिस करी हुई है। 45 क्वेश्चन में से आप किसी भी हालत में कम से कम 10 से 15 क्वेश्चन आप निकाल ही लेंगे। ये मैं उन लोग की बात कर रहा हूं जो आर्ट साइड वाले हैं, साइंस वगैरह वाले या मैथ वाले तो उड़ा डालते हैं पूरे के पूरे, ठीक। अब एक बचा जो है टॉपिक वो है इंटरपर्सनल स्किल, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें हर बार 10 से 15 सवाल आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन ये जो 10 से 15 के लिए अगर आप थ्योरी वगैरह पढ़ेंगे, वैसे बुक वगैरह आती है, बहुत बड़ी बड़ी बुकें हैं, पूरी चीज़ें पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ टू द पॉइंट पढ़नी होती हैं चीज़ें, ठीक है। उसके लिए एक हमने कोर्स भी दिया हुआ है, वो मैं अभी लास्ट में बताता हूँ। लेकिन अगर आप इंटरपर्सनल स्किल के पाँच छः साल के सवाल ही देख लें तो उसमें से जितने सवाल आते हैं, अगर मान लीजिए पंद्रह सवाल आए तो मैं आपको शर्त लगा के बता रहा हूँ छह से सात क्वेश्चन आप कॉमन सेंस पे बेस्ड होते हैं, आराम से कर लेंगे, ऐसे ही कर लेंगे। पीसीएस की तैयारी में आप इतनी सारी चीज़ें पढ़ते हैं, जीएस पढ़ते हैं, करंट पढ़ते हैं, कई सारे सब्जेक्ट पढ़ते हैं, है ना, मेंस वगैरह में आंसर राइटिंग वगैरह करते हैं, तो एनालिटिकल स्किल जो है ब्रेन स्टॉर्मिंग करते भी हैं आप इसमें, मतलब करनी ही पड़ती है, बिना उसके जो है आप पीसीएस ही नहीं निकाल सकते हो, तो इतना आइडिया हो जाता है। और फिर भी अगर आपको चीज़ों का डर लग रहा हो, सीसेट के हमने पापा वीडियो दिए हुए हैं फ्री में, हिंदी का भी दिया है, इंग्लिश का भी दिया है, रीजनिंग का भी दिया है, aptitude का भी दिया है, इंटरपर्सनल स्किल का भी दिया है, दोनों मीडियम में। यूट्यूब से आप वो देख सकते हैं। बाकी सीसेट का बिल्कुल लेटेस्ट जो है पैटर्न के हिसाब से ऑफिशियल सिलेबस को फॉलो करते हुए 2018 से 23 तक का पीवाईक्यू वाला जो पैटर्न रहा है, नए पैटर्न, डायनेमिक पैटर्न के हिसाब से एक सीसेट का कंप्लीट कोर्स चल रहा है स्टडी फॉर civil services के ऐप में। उसमें पूरा जो है कवरेज है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के हिसाब से 2018 से 23 तक ही हमने उसमें लिया है। उसमें थ्योरी दी गई है, बताई गई है, जो है पढ़ाया गया है कैसे क्या चीज़ें टैकल करनी है, वो सब बताई गई। छोटा सा कोर्स है, आप स्टडी फॉर civil services के ऐप में इंस्टॉल करिए और जो है इस कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं सी सेट वाला। एक बार इस कोर्स को कर लेंगे आप जो है किसी ना किसी तरह 33% वाला जो कट ऑफ वाला है, qualifying वाला जो है, वो आप आराम से निकाल पाने की स्थिति में रहेंगे, टेंशन मत लीजिए। इस कोर्स में हमने ये भी कोशिश करी है 2018 से लेकर 23 तक जैसे जैसे क्वेश्चंस आए हैं तो एक तो उस टाइप का क्वेश्चन बताया जाएगा और उससे अगर मान लीजिए थोड़ा बहुत लेवल घटा बढ़ा के भी अगर आ गया क्वेश्चन तो वो भी हमने सब कोर्स वगैरह में अपने कराए हुए हैं, ठीक है। तो सीसेट के लिए इतनी चीज़ें अगर आप ध्यान रखेंगे आराम से क्वालिफाई हो सकता है। कोई ऐसी बहुत बड़ी तोप या रॉकेट साइंस नहीं है ये पेपर में जो है क्वालिफाई करना, लेकिन ये है कि थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा अगर आप आर्ट वगैरह के आर्ट साइड से हैं।
या फिर आप एक बार पीवाईक्यू देखें, पीवाईक्यू से अगर आपके किसी भी तरह 35% या 40% तक सही हो रहे हैं, क्योंकि आप पीवाईक्यू घर में लगाते हैं, है ना। जब वहाँ पे आप पेपर देने जाते हैं, वहाँ पे एक साइकोलॉजिकल प्रेशर होता है, इतने सारे स्टूडेंट बैठे रहते हैं, इन्विजिलेटर चेक करा करता है, तो वहाँ पे गलती होने की संभावना ज़्यादा रहती है। घर में अगर आप पीवाईक्यू लगाते हैं, आपके मैं कह रहा हूँ 40-45% नंबर आ रहे हैं, है ना, तो सिर्फ पीवाईक्यू लगा के और पापा वीडियो देख के काम हो जाएगा। अदरवाइज जो है CSAT का एक बार कोर्स ले लीजिए, सीएस वाले ऐप में मिल जाएगा आपको, ठीक है। एक चीज़ और है कि भाई टेलीग्राम वगैरह की जो न्यूज़ चल रही है, इसीलिए हमारा व्हाट्सएप चैनल बन चुका है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है और पिंड कमेंट में, प्लीज़ आप उस व्हाट्सएप चैनल को तुरंत ज्वाइन कर लें और करके रखें। बाकी कोई और कमेंट हो, कोई और सजेशन हो, कोई और फीडबैक हो, या फिर किसी और चीज़ों पे कोई टॉपिक हो आपका, आप चाहते हैं कि मैं उस पर वीडियो बनाऊं, तुरंत कमेंट करके बताइए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।